अब हमारा है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, चतुरानन शब्द का अर्थ नहीं है। तो क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना, पेपर में कभी आपको लगे कि इसमें मीनिंग पूछ लिया है कि चतुरानन शब्द का मत अर्थ बताओ, ठीक है? तो नहीं और सही का ज़रा ध्यान रखना, नहीं पूछा इन्होंने। तो चतुरानन का मतलब प्रजापति भी होता है, ब्रह्मा भी होता है, विधाता भी होता है, लेकिन चालाक नहीं होता है। और अगर आप क्वेश्चन ध्यान से नहीं पढ़ते तो सीधा ब्रह्मा लगा देते, ठीक है, जो कि गलत है। तो चालाक इसका आंसर होगा। उसके बाद है यथा स्थान में समास है, ठीक है, तो यथा स्थान है उसमें कौन सा समास है? यथा स्थान में हमारा है अव्ययीभाव समास, ठीक है। उसके बाद हमारा है क्वेश्चन नंबर हमारा सिक्सटी टू है, निम्नलिखित में से कौन सा विदेशी शब्द नहीं है? देखो अब ये नहीं पूछा है इन्होंने, ठीक है, तो पुलिस, ऑपरेशन और डॉक्टर ये हमारे विदेशी शब्द है। अभिजीत, ठीक है, हमारा विदेशी शब्द नहीं है। गणिका का पर्यायवाची है, तो गणिका का पर्यायवाची है वेश्या। भव्य तव्यता का पर्यायवाची है नियति। यामिनी का पर्यायवाची है निशा। उसके बाद जागृति का विलोम है, जागृति का विलोम है सुषुप्ति। उसके बाद हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन की। अंतर्मुखी का विलोम है बहिर्मुखी। उदात्त का विलोम है अनुदात। हिंदी वर्णमाला में श, च, ज्ञ, ज्ञ क्या है? संयुक्त वर्ण है ये, ठीक है, क्योंकि दो अक्षरों को, दो स्वर और व्यंजनों को मिलकर ये बनते हैं, तो ये संयुक्त अक्षर है। हिंदी में संयुक्त अक्षरों की चार संख्या है, संख्या कितनी है? चार है, ये भी पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर हमारा सेवेंटी है, चरण या पाद किसके अनिवार्य संघटक है? तो ये छंद के अनिवार्य संघटक है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन से सेवेंटी फाइव में हमें वर्तनी बतानी है कौन सी सही है। तो अगर हम इन चारों को देखेंगे तो अंतर्विरोध इसमें सही है। उसके बाद हमारा, हमारा जो वर्तनी है, देखो ये तो आपको लिख लिख के प्रैक्टिस करनी पड़ेगी वर्तनी की, तो क्योंकि देखने से ये नहीं आएगी। तो प्रतिनिधि आयन, प्रतिनिधि आयन, ठीक है। उसके बाद सेवेंटी थ्री में प्रागे, प्रागे ऐतिहासिक, ठीक है, तो ये इसकी सही वर्तनी है, मतलब सही स्पेलिंग है। आशीर्वाद बहुत बार पूछा जाता है और मैंने एक और एक क्वेश्चन पेपर सॉल्व करवाया था बीएड का, उसमें भी एक क्वेश्चन आया हुआ था, तो आशीर्वाद सही है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव में अतिक्रमण, ये वाली स्पेलिंग सही है, बी वाली, ठीक है। उसके बाद हमारा है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स, मुख्यार्थ में बाधा उपस्थित होने पर रूढ़ी या प्रयोजन के कारण शब्द की जिस शक्ति के द्वारा मुख्यार्थ से संबंध रखने वाले अन्य अर्थ का बोध हो उसे कहते हैं लक्षणा, ठीक है। तो ये हमारे पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं है, बट आ गया है तो उसको पढ़ लेते हैं, क्योंकि इतना ज़्यादा हाई लेवल का लक्षणा वगैरह ये सब नहीं आता है, ठीक है। पंकज शब्द का, पंकज जो शब्द है वो योग रूढ़ है, ठीक है। और कल जब मैं पढ़ा रही थी तो आपको बताया था मैंने, जो रूढ़ होते हैं, जो शब्द जिनको अलग करने पे दोनों के जो मतलब नहीं निकलते, जैसे मान लो मैंने लिखा राम, ठीक है, तो रा को अलग कर दूँ, म को अलग कर दूँ, तो क्या इनका कोई मतलब निकलेगा? नहीं, रा का कोई मतलब नहीं और म का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो ये रूढ़ शब्द हैं। उसके बाद हमने देखा था कि यौगिक शब्द, यौगिक शब्द होते हैं।
जैसे मैंने लिखा कि विद्या जमा आलय, यानी कि विद्या को अलग करो और आलय को अलग करो तो दोनों का मतलब निकलेगा, ठीक है? तो रूढ़ मतलब दोनों एक शब्द को अलग कर दोगे तो जो अलग हुआ होगा उसका कोई मतलब नहीं होगा। यौगिक में होता है कि एक शब्द को जब आप दो पार्ट में डिवाइड कर दोगे तो दोनों का मतलब कुछ ना कुछ होगा। और योग रूढ़ में क्या होता है, जो शब्द होता है उसका कुछ अर्थ अलग होता है, जैसे पंकज है तो यहाँ पर पंकज का अर्थ हो जाएगा हमारा कमल, ठीक है? उसके बाद है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट, इसमें है वर्ण वृत्त या वार्णिक छंद के प्रत्येक गण में कितने अक्षर होते हैं? तो तीन होते हैं, इसको सिर्फ़ पढ़ लो, ये इतना नहीं आएगा, छंद वगैरह चौपाई छंद नहीं आएँगे, ठीक है। बट फिर भी आप एक बार पढ़ लो कि चौपाई छंद में प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएँ होती है, तो सोलह है, ये इंपॉर्टेंट है, एक बार देख लेना। अनुप्रास अलंकार है, शब्द अलंकार, ठीक है। जो अलंकार होते हैं वो हमारे दो पार्ट में डिवाइड होते हैं, ठीक है, शब्द अलंकार और अर्थ अलंकार। तो जो अनुप्रास अलंकार है, अनुप्रास अनुप्रास, यमक और श्लेष, ये तीन अलंकार है हमारे शब्द अलंकार में आते हैं। तो उन्होंने अनुप्रास पूछा है तो वो हमारा शब्द अलंकार है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर हमारा यहाँ पर बोला है एटी वन से एटी फाइव तक हमें एक शब्द बताना है, ठीक है। जैसे सिर पर धारण करने योग्य, तो शिरोधार्य, इसका आंसर हो जाएगा। शक्ति का उपासक, तो इसका आंसर है शाक्त। उसके बाद जिसके पार दिखाई न दे तो अपारदर्शक, जैसे लकड़ी है या कोई दीवार है उसके पार नहीं दिखाई देता तो हम उसको अपार अपारदर्शक बोलेंगे, और अगर दिखाई देता है तो पारदर्शी। जो किए गए उपकारों को मानता हो कृतज्ञ, इंपॉर्टेंट है। ईश्वर की सत्ता में विश्वास न करने वाला पूछा है तो ध्यान रखना, ठीक है, तो नास्तिक होगा इसका आंसर, ठीक है। तो ईश्वर की सत्ता में विश्वास करने वाला होता है आस्तिक, और जो नहीं करता वो होता है नास्तिक, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट्टी सिक्स है, अवधि का संबंध है, तो अवधि का संबंध है पूर्वी हिंदी से। तत्सम शब्द का चयन कीजिए। तत्सम जो शब्द संस्कृत से हिंदी में आए हैं और वो एज it is use होते हैं, तो धर्म जो है वो संस्कृत में भी ऐसे ही यूज होता है और हिंदी में भी, ठीक है। तो ये हमारा तत्सम शब्द है। तद्भव का चयन कीजिए। तद्भव जो हिंदी में आके चेंज हो गए हैं, तो जैसे घनिष्ठ, उदय, अग्नि, ये तत्सम शब्द है। अगर अग्नि का तद्भव देखें तो आग होगा, ठीक है। तो खीर जो है वो है तद्भव शब्द। उच्चारण के स्थान पर त, थ, द, ध, न व्यंजन बताइए, तो ये दंतव्य है। अगर आपने मेरी हिंदी की वीडियो नहीं देखी है, मैंने उसमें पूरा हिंदी का करवाया हुआ है, I think marathon number seven है, उसमें पूरा ये मैंने बताया है। तो अगर आप उस वीडियो को देखने के बाद ये टेस्ट लगाएँगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि आपको उसमें मैंने काफ़ी सारी चीज़ें क्लियर की हैं ग्रामर से रिलेटेड, ठीक है। उसके बाद है धोबी का स्त्रीलिंग है, धोबिन है।
उसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन्टी वन है, निर्थक शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है। उपसर्ग जो आगे लगता है तो निर्थक में नहीं इसका क्या है? उपसर्ग है। यद्यपि में प्रयुक्त संधि है, यद्यपि में प्रयुक्त संधि है, वो है यण संधि, ठीक है। गायक शब्द का संधि विच्छेद क्या है? गै अक, ठीक है, तो ये गायक बन जाएगा। ये संधि मैं आपको करवाऊँगी अलग से तो आपको क्लियर हो जाएगी। हिंदी में कारकों की संज्ञा है तो हिंदी में कारक आठ है, कर्ता ने कर्म से पढ़ा ही होगा आप लोगों ने, ठीक है। वाक्य को पढ़ते समय अथवा बोलते समय बहुत छोटा रुकने के लिए चिन्ह प्रयोग किया जाता है अल्प विराम, जिसे हम कॉमा कहते हैं, थोड़ा सा रुकने के लिए, ठीक है। नाइन्टी सिक्स है हमारा, दो निकटवर्ती वर्णों के परस्पर मेल से जो विकार उत्पन्न होता है उसको संधि कहते हैं। विकार मतलब एक जो गलती से उत्पन्न होती है दो निकटवर्ती वर्णों के मिलने से, ठीक है, उसको हम संधि कहते हैं। यशोगान शब्द की रचना हुई है तो ये स्वर संधि द्वारा। क्वेश्चन नंबर 98 है, हिंदी साहित्य के आदि काल का प्रधान रस कौन सा था? तो इसका जो आंसर है वो है वीर रस। 99 है, सरकारी पत्र की भाषा होनी चाहिए तो वो औपचारिक भाषा होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर 100 है, काव्य शास्त्रीय संप्रदाय की संख्या कितनी है? तो वो छः है। होप ये हंड्रेड क्वेश्चंस आपको समझ आए होंगे और प्लीज़ समझ आ गए हैं तो वीडियो को लाइक कर देना और पीडीएफ के लिए टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना, वहाँ से आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। Thank you.